हेलो नमस्कार साथियों, जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों सभी लोगों की होली मस्त रही होगी। बात करूंगा फिजिकल डॉक्यूमेंट के बारे में। जो फिजिकल के में डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है ना, Delhi Police के एच सी एम, ए डब्ल्यू और ड्राइवर के जो फिजिकल होने वाले हैं, उसमें जो डॉक्यूमेंट रिक्वायर्ड है, नीचे कमेंट आए थे पिछले वाले वीडियो में कि सर डॉक्यूमेंट्स पर जरूर एक वीडियो बना दो। देखो भाई, ये एक चीज समझ लेना कि ये जो डॉक्यूमेंट का वीडियो मैं बना रहा हूं ये सबसे ऑथेंटिक वीडियो होगा, मतलब मोस्ट ऑथेंटिक अमंग ऑल। तो आप इसको थोड़ा सा, मैं अभी स्टूडियो में हूं नहीं तो बोर्ड पर लिखकर बता नहीं सकता, लेकिन मैं ओरली आपको बोल दूंगा और आपको बिल्कुल स्टिक रहना है। बस आप एक पेन एक कॉपी ले लो, जो जो चीज़ मैं बोल रहा हूं उसको लिख लेना और वो सारे डॉक्यूमेंट अपनी फाइल में लगा लेना। एक बच्चा तो मैं शॉक्ड हो गया, वो ऐसे बोल रहा था कि सर डॉक्यूमेंट लेके जाने हैं क्या फिजिकल में? भाई वहां पे सगाई हो रही है क्या? हा? <laughs> अरे वहां पे चेकिंग होगी भाई डॉक्यूमेंट्स की, ठीक है। इसलिए तो इसको पीएसएमटी कहते हैं, physical standard and measurement test. तो आपके दोस्त क्या करेंगे, पूरा स्टैंडर्ड मेजर तो करेंगे ही, लेकिन आपके डॉक्यूमेंट्स को भी वेरीफाई करते हैं, देखते हैं कि आप वही कैंडिडेट हो कि नहीं जो पास हुआ है। एक चीज, चलिए मैं बिना किसी विलंब के इसको शुरू कर देता हूं वीडियो को। आप अपने पेन कॉपी से लिख लेना सारी चीजें जो बोल रहा हूं। सबसे पहले तो एक बात ध्यान रखो, अगर चैनल पर पहली बार आए हो तो अभी इसको सब्सक्राइब कर लेना, जिससे आगे कोई भी महत्वपूर्ण जानकारी होगी वो ऑथेंटिसिटी के साथ आपको मिलती रहे। सबसे प्रथम बात तो यह है, बेल आइकन जरूर दबा लेना, नोटिफिकेशन भेजता नहीं है यूट्यूब पर ना, ठीक है। चलिए अब बात करता हूं, सबसे पहले मैं आपको बता दूं, ड्राइविंग लाइसेंस का सबसे ज्यादा क्वेश्चन पूछा गया किसमें, कमेंट सेक्शन में, कि सर ड्राइविंग लाइसेंस मेरे पास नहीं है, मेरे पास पुराना है, नया है, मैं अभी बनवाऊं, इस टाइप का क्वेश्चन। देखो बहुत क्लियर सुनना कि ड्राइविंग लाइसेंस की एचसीएम में जरूरत नहीं होती, ना कहीं ऐसा एज सच मेंशन रहता है। ड्राइविंग लाइसेंस हमेशा एग्जीक्यूटिव एग्जाम्स में मेंशन रहता है, या यानी वो चाहे कांस्टेबल एग्जीक्यूटिव का एग्जाम हो, चाहे वो एग्जाम हो एग्जीक्यूटिव सब इंस्पेक्टर का, तो उनमें डीएल जरूरी है। Driving licence heavy motor vehicle का जरूरी है ड्राइवर के फिजिकल में। कुछ लोग कह रहे हैं ड्राइवर के फिजिकल में ड्राइविंग लाइसेंस चाहिएगा, भाई किस लिए जा रहा है ड्राइविंग करने? ड्राइविंग लाइसेंस तो चाहिए ही, लेकिन हैवी मोटर व्हीकल का चाहिए। इस चीज को नोट करके मैंडेटरी लिखना कॉपी में, ठीक है। और एलएम भी चाहिए होता है एग्जीक्यूटिव कांस्टेबल के लिए। देखो भाई, जो बच्चे सीरियस हैं उनके पास नहीं है ड्राइविंग लाइसेंस, तो वो तो क्या करेंगे, वो बच्चे तो बनवा लेंगे, क्योंकि उनको पता है किस्मत इतनी ज्यादा सब जगह चलती नहीं है। मान लो एक परसेंट चांस रहा, एचसीएम में नहीं हुआ, तो फिर क्या होगा, अभी एग्जीक्यूटिव की वैकेंसी आएगी कांस्टेबल की, तो क्या फॉर्म नहीं भरोगे क्या तुम, दोगे ना पेपर? तो भाई जो सीरियस बच्चे हैं वो यहां भी सेलेक्ट हो जाएंगे और वहां भी सेलेक्ट हो जाएंगे, क्यों वहां के लिए तैयार रहेंगे। जो अभी हवाबाजी में चल रहे हैं ना, जो कहीं से पढ़ाई भी नहीं कर रहे, कुछ नहीं कर रहे, क्विज में भी प्रेजेंट नहीं रहते, तो वो तो क्या, वो तो फिर दोबारा उनको बार बार भर्ती देखनी पड़ेगी, ध्यान रखना। तो हो गया एक बात, यानी फिजिकल के लिए एलएमबी लाइसेंस की जरूरत होती है, वो भी एग्जीक्यूटिव कांस्टेबल और किसमें, ड्राइविंग में हैवी मोटर व्हीकल की। और इनमें एचसीएम हो गया, एडब्ल्यूटीपीओ, इनमें ड्राइविंग लाइसेंस की जरूरत नहीं है, लेकिन अगर आपके पास है तो जरूर कैरी करके ले जाना, क्योंकि एज एन आइडेंटिटी प्रूफ वो काम करता है। दूसरी बात, आपको ट्वेल्थ के टेंथ के सर्टिफिकेट तैयार रहने चाहिए, क्योंकि इसी बेस पे यह भर्ती निकलती है। तो भाई ट्वेल्थ टेंथ के इसलिए, क्योंकि ट्वेल्थ तो इसकी एलिजिबिलिटी है, और टेंथ के इसलिए कि जितने भर डॉक्यूमेंट आपके वेरीफाई होंगे, चाहे वो डीएल हो, आधार कार्ड हो, मार्कशीट हो, कास्ट सर्टिफिकेट हो या डोमिसाइल हो, वो किससे, वो नाम नंबर मैच होंगे आपके टेंथ की मार्कशीट से। तो ध्यान रखें, जिन्होंने अभी नहीं बनवाया है भाई, अगर बनवाते हो दोस्तों तो क्या करना है, सबसे पहले ध्यान रखना है कि उससे मैच खाना चाहिए जो टेंथ की मार्कशीट है, जितने भी सर्टिफिकेट हैं आपके। बात समझ में आ रही है इतनी? एक दूसरी बात, दूसरी बात यह, ट्वेल्थ से कुछ नहीं, ट्वेल्थ में आपका जो मन कर रहा है वो लिखवा लो, लेकिन टेंथ में जो नाम है ना वही आपके सर्टिफिकेट्स में नाम होना चाहिए। Either your certificate belongs to your caste और डोमिसाइल और एनीथिंग एल्स, जिससे भी, जिसका भी सर्टिफिकेट हो वो टेंथ की मार्कशीट से कनेक्ट करना चाहिए। दूसरी बात, एक बच्चे का कमेंट था नीचे, नाम था मेरे ख्याल फारूक चौधरी, कह रहे थे सर मेरा ड्राइवर में सिलेक्शन हो गया है, लिस्ट में मेरा नाम है, फिजिकल मैं दूंगा, लेकिन मेरा सारा मिसमैच है, नाम नंबर पूरा सब कुछ। तो भाई फारूक साहब मैं आपको एक चीज़ बता दूं कि आप अभी से उसका एफिडेविट बनवा लो, जरूरी नहीं है उसी टाइम पे बनवाना है, अभी से एफिडेविट बनवा लो, क्योंकि उसमें करेक्शन तो अब इतनी जल्दी पॉसिबल नहीं है, क्योंकि फिजिकल अप्रैल में होनी है, तो उसका बनवा लो आप, बाद में फिर पता नहीं बने ना बने, तो इस पूरा एफिडेविट बनवा के तैयार होकर जाना, लेके जाना कि हाँ सर ये मिसमैच है और ये, ये मेरा ये सिस्टम है, ठीक है। चलो एक चीज नेक्स्ट, दूसरी चीज है आपको ड्राइविंग लाइसेंस है तो लेके जाना है, नहीं है तो घबराना नहीं है, एचसीएम में कोई मैंडेटरी नहीं है। तीसरी बात, आपको आधार कार्ड जरूर लेके जाना है, आठ फोटो जरूर लेके जाने हैं। अब सबसे ज्यादा बात फंसती है कास्ट सर्टिफिकेट की। भाई बता दूं, देखो कास्ट सर्टिफिकेट होना बहुत आवश्यक है अगर आप जनरल के नहीं है। अब बता देता हूं उसकी एलिजिबिलिटी। ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट देखो जिसने बनवा लिया उसका तो ठीक है, जिसने अभी नहीं बनवाया भाई आगे के एग्जाम्स के लिए बनवाना होगा, एग्जीक्यूटिव वगैरह के एग्जाम निकलेंगे, एमटीएस के एग्जाम निकलेंगे, एमटीएस में भी ड्राइविंग लाइसेंस मैंडेटरी नहीं है, ठीक है। तो ध्यान रखना कि आगे के लिए बनवा रहे हैं तो भैया हमेशा करंट फाइनेंशियल ईयर का बनवाया करो, यानी अगर आप अप्रैल से और अब मार्च तक का बनवाएंगे 2023 तक का, तो वो क्या होगा, वो 22-23 फाइनेंशियल ईयर के लिए होगा। अगर आपने अप्रैल से पहले का बनवाया है ईडब्ल्यूएस सर्टिफिकेट तो ध्यान रखना वो बिल्कुल भी मतलब इस वाले ईयर का नहीं है, वो लास्ट फाइनेंशियल ईयर का हो जाएगा। तो ध्यान रखो डेट हमेशा अप्रैल से अगली साल के मार्च तक का जो टाइम स्पैन होता है वो होता है हमारा करंट फाइनेंशियल ईयर का ईडब्ल्यूएस का सर्टिफिकेट। बाकी ओबीसी वाले जो सर्टिफिकेट है भाई आप दो तीन साल पुराना भी होगा बिल्कुल डेफिनेटली रहेगा, घबराने की जरूरत नहीं है। लेकिन ध्यान रहे कि एसएससी का जो परफॉर्मा है वो सेंटर का परफॉर्मा है सर्टिफिकेट्स बनाने का, तो सेंटर का ही सर्टिफिकेट होना चाहिए, राज्य वाला नहीं चलेगा। करेक्ट है बात। एससी एससी वाले वो तो चल जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं है माय डियर। और मैंने बताया था नेचुरल सर्टिफिकेट चल जाएगा किसका, पीडब्ल्यूडी का, ओ पीडब्ल्यूडी कह रहा हूँ पीएच कैंडिडेट्स का, तो उनमें उनको भी कोई टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। डोमिसाइल लेके जाना, सारे डॉक्यूमेंट्स आपके यही हैं, बस ध्यान रखना है टेंथ ट्वेल्थ की मार्कशीट सनद, सारे जो सर्टिफिकेट्स हैं वो आपके मैच करने चाहिए टेंथ की मार्कशीट से, ट्वेल्थ की मार्कशीट ग्रेजुएशन की है तो लेके जाना, कोई दिक्कत नहीं है, अगर कर रखी है तो, नहीं कर रखी तो कोई जरूरत नहीं है। ड्राइविंग लाइसेंस है जरूर कैरी करना, नहीं है कोई दिक्कत नहीं है, मांगा नहीं है। और आधार कार्ड जरूर लेके जाना, आईडी प्रूफ, और आपको लेके जाना है क्या भाई, सबसे जरूरी आपको लेके जाना है अपना जितना भी आपके जो डॉक्यूमेंट्स है, मतलब टेंथ वाली जो मार्कशीट, ट्वेल्थ वाली जो मार्कशीट और कास्ट सर्टिफिकेट, ये सारे आपको एक फाइल बना लेना भैया, उसमें भूलना मत, उसमें लेके जाना। और कुछ भी ताम झाम ज्यादा की जरूरत यहाँ पड़ेगी नहीं, ठीक है। और भी कोई किसी का कोई डाउट बचाओ तो तुरंत मुझे कमेंट सेक्शन में लिखना, मैं देखूंगा उसमें, अगर उसमें रिलेटेड डाउट होगा तो मैं कमेंट सेक्शन में ही आंसर कर दूंगा उसका, क्योंकि फिजिकल अब टाइम नहीं है ना, तो मैं कमेंट में ही आंसर कर दूंगा, वीडियो अगर नहीं बना पाया तो। चलिए अपना ख्याल रखिए, खुश रहिए, चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लीजिए, आगे कोई भी दिक्कत आती है तो चैनल पर आके कमेंट करिए, उसका वीडियो आपको मैं दूंगा, ठीक है। चलो जय हिंद, वंदे मातरम, गॉड ब्लेस यू एवरीबॉडी।